So welcome to our YouTube channel. जैसे कि मैंने आपको सुबह ही कम्युनिटी में बता दिया था इस वीडियो के बारे में कि आज की वीडियो में मैं आपको अपकमिंग 50 पाकिस्तानी ड्रामास के बारे में बताऊंगा। तो इस वीडियो पे काफ़ी ज़्यादा मेहनत हुई है, उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद भी आएगी। आप इसे पूरा भी देखेंगे, लाइक भी करेंगे, शेयर भी कर देंगे आगे वीडियो को। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आते हैं वीडियो देख के चले जाते हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो शायद इस वीडियो की खातिर आप कर भी दें। तो फिर बिना टाइम को ज़ाया किए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, ताकि आपको मज़ीद इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस देखने को मिलती रहें। नंबर 50 पे आता है hum tv का ड्रामा सीरियल, जिसका भी टाइटल तो कंफर्म नहीं हुआ, लेकिन इसमें हमें sajal aly देखने को मिलेगी जो कि टिकटॉकर का रोल अदा करती नजर आएंगी। sajal aly के ऑपोजिट जो हमें नाम देखने को मिल रहा है वो है उस्मान खालिद भट्ट का। देखते हैं कि इसमें कौन कंफर्म होता है। इसके 2 सीज़न होंगे और पहला सीज़न हमें बहुत ही जल्द देखने को मिलेगा और हर सीज़न की तकरीबन 9 से 10 एपिसोड होंगी। इसे मुस्तफ़ा फरीदी ने लिखा है, सैफ़ी हसन इसके डायरेक्टर हैं और ये ड्रामा सुल्ताना सिद्दीकी प्रोड्यूस कर रही हैं और ड्रामा हमें बहुत जल्द hum tv पे स्टार्ट होता नजर आएगा। इसके बाद नंबर 49 पे आता है ग्रीन एंटरटेनमेंट का ड्रामा शहजादी हाउस, जिसमें हमें नवल सईद, फवाद जलाल, सजीरुद्दीन खलीफा, सलीम शेख और मदीहा रिजवी देखने को मिलेंगे। इसे खुर्रम अब्बास डायरेक्ट कर रहे हैं और ड्रामा बीजे प्रोडक्शन के बैनर तले बन रहा है। इसकी शूटिंग जारी है और ये एक सोप सीरियल होने वाला है जो कि बहुत जल्द हमें ग्रीन एंटरटेनमेंट पे स्टार्ट होता नजर आएगा। इसके बाद नंबर 48 पे आता है ड्रामा सीरियल जो बचे हैं संग समेट लो। अगर ये नेटफ्लिक्स पर आता है जब भी, लेकिन ये कंफर्म है कि hum tv पर इसके 3 सीज़न आएंगे और ये एक ड्रामे की शेप में हमें ज़रूर देखने को मिलेगा। तो इसकी कास्ट बहुत बड़ी है, आप मतलब देख सकते हैं पिक्चर्स, फवाद सनम, माहिरा बिलाल, maya ali, हमज़ा अली अब्बास इकरा, आदिल रज़ा मीर और काफ़ी सारे सपोर्टिंग एक्टर्स हमें देखने को मिलेंगे। इसे फ़रहत इश्तियाक ने लिखा है, इसे मोमिना दुरैद खुद और कई डायरेक्टर मिलकर डायरेक्ट कर रहे हैं। शूटिंग जारी है और तकरीबन अक्टूबर तक हमें ये नेटफ्लिक्स पर और शायद अगले साल के स्टार्ट में hum tv पर देखने को मिल जाएगा। इसके बाद नंबर 47 ary digital पर एक ड्रामा है जिसका नाम है भरम, जिसमें हमें हिना तारिक, मोहम्मद अहमद, सलमा हसन, बाबर अली, अर्जुमंद रहीम, एहसन अफजल जो कि रैम्बो के बेटे हैं और ज़ैनब रज़ा देखने को मिलेंगी। बिग बैंग का ये ड्रामा है, इसके राइटर डायरेक्टर की अभी अपडेट नहीं आई, मज़ीद इसको लेकर कोई अपडेट आती तो मैं आपको बता दूंगा। इसकी शूटिंग जारी है। नंबर 46 पे आता है जियो टीवी का ड्रामा सीरियल कठपुतली, जिसमें हमें फरहान मल्ही, अरूबा मिर्ज़ा, मुज्तबा अब्बास खान और शामिल खान देखने को मिलेंगे। इसे इरफान अहमद शम्स ने लिखा और इसे समी सानी डायरेक्ट करे हैं। ड्रामा सेवन स्काई एंटरटेनमेंट के प्रोडक्शन तले बने हैं। इसकी शूटिंग जारी है और ये ड्रामा भी बहुत जल्द हमें सोप सीरियल के तौर पर स्टार्ट होता नजर आएगा। इसके बाद नंबर 45 पे आता है ग्रीन एंटरटेनमेंट का ड्रामा, जिसका टाइटल कंफर्म नहीं है, लेकिन इसमें हमें एयरपोर्ट की और एरोप्लेन की कहानी दिखाई जाएगी और ड्रामा मुझे लगता है ड्रग्स के बारे में होने वाला है। तो इसमें हमें एजाज़ असलम, फ़िरोज़ा, नहीदा शमीम और उज़ैर अब्बासी देखने को मिलेंगे। राइटर का कंफर्म नहीं है, लेकिन डायरेक्टर समर रज़ा जैदी हैं। इसकी शूटिंग कंप्लीट हो चुकी है। इसका ग्लिम्प हमें जो ग्रीन का ग्रैंड ट्रेलर लॉन्च आया था तब भी देखने को मिला था और ये ड्रामा बहुत जल्द स्टार्ट होता नजर आएगा। नंबर 44 पे आता है hum tv का सोप सीरियल जिसका नाम है शहर जुनून। इसमें हमें खुशबू में बसे ख़त के एक्टर अली हसन शाह देखने को मिलेंगे जो कि वलीद हसन का किरदार कर रहे हैं और साथ में हमें आयज़ा अवान देखने को मिलेंगी। मज़ीद इसको लेकर कोई अपडेट नहीं आई और कोई भी अपडेट आती है तो मैं आपको बता दूंगा। नंबर 43 पे आता है ary digital का ड्रामा नकाब, जिसमें हमें हुमायूं अशरफ, हिना तारिक और अहमद रफ़ीक और सदफ अफशां देखने को मिलेंगे। इसे शाफिया खान ने लिखा है, जारी खुशनूद इसके डायरेक्टर हैं। नेक्स्ट लेवल एंटरटेनमेंट का ये ड्रामा है, इसकी शूटिंग जारी है। ये एक सोप सीरियल है जो कि हमें बहुत जल्द देखने को मिल जाएगा। इसके बाद नंबर 42 पे आता है जियो टीवी का एक सोप सीरियल जिसका नाम है बज्जो। इसमें हमें ज़ोहर आमिर, यासिर शोरो, शामिल खान, आयशा गुल, फजीला लिशारी, सच्चल अफजल और समीना अहमद देखने को मिलेंगी। मज़हर मोइन इसको डायरेक्ट कर रहे हैं, राइटर का भी कंफर्म नहीं है। सेवन्स का एंटरटेनमेंट का ड्रामा है और हमें बहुत जल्द जियो टीवी पर देखने को मिलेगा। इसके बाद नंबर 41 पे आता है इश्क बेपरवाह। इसका टीज़र आ चुका है। इसमें हमें अलीज़े शाह और अफान वहीद देखने को मिलेंगे। ग्रीन टीवी का ये ड्रामा है, समीना इजाज़ ने इसे लिखा है, इलियास कश्मीरी डायरेक्टर है और ड्रामा मल्टीवर्स एंटरटेनमेंट के प्रोडक्शन तले बन रहा है। इसकी जो मतलब टीज़र वगैरह आ चुके हैं, रिलीज़ डेट अभी नहीं आई। टीज़र से ही ड्रामा एक अच्छा रोम कॉम लग रहा है। उम्मीद करते हैं कि ड्रामा बहुत अच्छा होगा। इसके बाद नंबर 40 पे आता है इश्क मुर्शिद का सीज़न 2 जो कि hum tv पर आना है। सीज़न 1 के एंड में प्रॉपर हिंट दे दिया गया था और जो राइटर है अब्दुल खालिक खान, उन्होंने भी कह दिया था कि सीज़न 2 में हमें एक बंदे की स्ट्रगल दिखाई जाएगी जो कि उसके किसी ब्लड रिलेशन की खातिर होगी। तो ड्रामे का भी और कुछ भी नहीं पता कि कास्ट में कौन होगा। राइटर तो अब्दुल खालिक खान है, डायरेक्टर भी फारूक रिंद होते हैं, यानी मज़ीद इसको लेकर कोई भी अपडेट आती है तो मैं आपको बता दूंगा। इसके बाद नंबर 39 पे आता है एक झूठा लफ्ज़ मोहब्बत सीज़न 2। ये पहले एक्सप्रेस पर आया था, अब इसका सीज़न 2 ary digital पर आ रहा है। तो इसमें हमें फ़हद शेख, राहत गनी, ज़ोहर तौकीर, सजाद पॉल, मुनव्वर सईद, फ़ायज़ा हसन, सबात अली बुखारी, महा मामिर और सलीम शेख देखने को मिलेंगे। अस्मा सयानी ने इसे लिखा है, सैयद अली ज़ीशान इसके डायरेक्टर हैं और ड्रामा बिग बैग एंटरटेनमेंट के प्रोडक्शन तले बन रहा है। इसकी शूटिंग जारी है। मजीद कोई भी अपडेट आती है तो मैं आपको बता दूंगा। इसके बाद नंबर 38 पे आता है ड्रामा सीरियल तौबा। जियो टीवी का एक सोप सीरियल होने वाला है। इसकी शूटिंग फुल स्विंग से जारी है और इसमें हमें मोहसिन अब्बास हैदर, मोमिना इकबाल, मोहसिन गिलानी और शाइस्ता जबीन देखने को मिलेंगे और इसके अलावा इसमें मिकाल जुल्फ़कार भी देखने को मिलेंगे। इसे हुमा हिना नफीस ने लिखा है, फैसल बुखारी इसके डायरेक्टर हैं। ड्रामा सेवन्स के एंटरटेनमेंट के प्रोडक्शन तले बन रहा है। इसकी शूटिंग जारी है। इसको लेकर कोई भी अपडेट आती है तो मैं आपको बता दूंगा। इसके बाद नंबर 37 पे आता है ग्रीन का ड्रामा सारा की ज़ारा, जिसमें हमें याले सरहदी, नादिया हुसैन, रेहाम रफ़ीक और आइना आसिफ और शहूद अलवी देखने को मिलेंगे। इसे फ़िज़ा जाफरी ने लिखा है, राव अयाज़ और फुरकान आदम इसे डायरेक्ट कर रहे हैं। ये ड्रामा बीजे प्रोडक्शन का, इसकी शूटिंग जारी है। ये एक सोप सीरियल है। इसकी रिलीज़ डेट को लेकर अपडेट आती है तो मैं आपको बता दूंगा। इसके बाद नंबर 36 पे आता है hum tv का सोप सीरियल जिसका नाम है आशियाना। इसमें हमें अली अब्बास, शाहजेल शौकत, दानियाल अफसर खान, मानूर मलिक, और अब्बास अशरफ अवान, आयना आसिफ, वसीम अब्बास और गजाला भट्ट देखने को मिलेंगे। इसके राइटर डायरेक्टर की अभी अपडेट नहीं आई, ये एमडी प्रोडक्शन के बैनर तले बन रहा है, इसकी शूटिंग जारी है, इसको लेकर कोई भी अपडेट आती है तो मैं आपको बता दूंगा। नंबर 35 पे आता है ARY digital का ड्रामा मिट्टी दे बावे। इसमें हमें आसिम अजहर, सायरा यूसुफ, सबूर अली, इमाद इरफानी, अरसलान नसीर और दनानीर मुबीन, इनका भी नाम आया है, लेकिन कंफर्म नहीं है कि स्टार कास्ट यही है, इनको अप्रोच किया जा रहा है। ये फ़ाइज़ा इफ्तिखार का ड्रामा है और ये काफ़ी बड़े बजट का होने वाला है। आई ड्रीम एंटरटेनमेंट वाले इसे प्रोड्यूस करेंगे। इसकी कास्ट को लेकर कोई भी कंफर्म अपडेट आती है तो मैं आपको बता दूंगा। इसके बाद नंबर 34 पे आता है जियो टीवी का एक शेल्फ्ड ड्रामा जिसका कभी भी मतलब इसकी रीशूट स्टार्ट हो सकती है, जिसका नाम है ज़ब्त। इसमें हमें निमरा खान, साद कुरैशी, मशल खान, हारून शाहिद, रेहाम अहमद, ज़ैनब कयूम और राशिद फ़ारूकी देखने को मिलेंगे। इसे साइमा अकरम चौधरी ने लिखा है, शकील खान इसके डायरेक्टर हैं। ड्रामा सेवन्स का एंटरटेनमेंट के प्रोडक्शन तले बना था, प्रोड्यूसर को काम पसंद नहीं आया, रीशूट करवाना था, कभी रीशूट हुआ ही नहीं और डब्बे में बंद पड़ा है। उम्मीद करते हैं ये ड्रामा कभी ना कभी तो रीशूट होगा और हमें कभी फ्लोर पे जाता नजर आएगा। इसके बाद नंबर 33 पे आता है ग्रीन एंटरटेनमेंट का ड्रामा किलर्स, जो कि सोनिया हुसैन का होने वाला है और इसका एक और जो वर्जन है जो हमें सीरियल किलर के नाम से देखने को मिला है, उसी तरह का ये ड्रामा होने वाला है और इसमें हमें सोनिया के अलावा जुगन काजिम, उस्मान पीरज़ादा, मरहूम अहमद बिलाल और कई सपोर्टिंग एक्टर्स देखने को मिलेंगे। इसे उमैर अहमद ने लिखा है, अदनान सरवर इसके डायरेक्टर है और ये मल्टीवर्स एंटरटेनमेंट का ड्रामा है। इसकी शूटिंग जो है कंप्लीट हो चुकी है, बन के पड़े, उम्मीद करते हैं हमें ये जल्द देखने को मिल जाएगा। नंबर 32 पे आता है आधी सी बेवफाई, जो कि hum tv का ड्रामा है। इसमें हमें अहमद ताहा गनी, नईमा खान, मीर एजाज़ खान और कई सपोर्टिंग एक्टर्स देखने को मिलेंगे। सल्तनत के डायरेक्टर शाह हुसैन इसे डायरेक्ट कर रहे हैं, एमडी प्रोडक्शन के बैनर तले बन रहे हैं। ये सोप सीरियल भी बहुत जल्द स्टार्ट होता नजर आएगा। इसके बाद नंबर 31 पे ARY के एक सोप सीरियल आते हैं जिसका नाम है सराब। इसमें हमें समी खान, कुदसी अली, मारिया मलिक, अतीका ओडो, उस्मान पीरज़ादा, जावेद शेख, सीमी पाशा और निदा मुमताज़ देखने को मिलेंगे। इसे नादिया अहमद ने लिखा है, दानिश बहलीम ने इसे डायरेक्ट करना है, आई ड्रीम एंटरटेनमेंट के प्रोडक्शन तले बन रहा है। इसमें यशमा गिल भी हैं। इसकी शूटिंग जारी है और ये बहुत जल्द हमें देखने को मिलने वाले हैं। इसके बाद नंबर 30 पे आता है ड्रामा सीरियल तेरे आने से का सीज़न 2, स्क्रिप्ट का काम जारी है और इसकी शूटिंग जो है वो बहुत जल्द स्टार्ट होने वाली है, तकरीबन दिसंबर में शुरू हो जाएगी और ये इस रमज़ान हमें 7 या 9 PM के स्लॉट पर देखने को मिलेगा। इसमें हमें मुनीब भट्ट और कोमल मीर ही देखने को मिलेंगे। समरा बुखारी जो है वो इसकी राइटर है, ज़ीशान अहमद डायरेक्टर है और ड्रामा सेवन्स के एंटरटेनमेंट के प्रोडक्शन तले बनना है। इसको लेकर कोई भी अपडेट आती है तो मैं आपको बता दूंगा। इसके बाद नंबर 29 पे आता है ग्रीन एंटरटेनमेंट का ड्रामा ए दिल है मुश्किल। इसमें हमें सईफ़ा जब्बार, रिजवान जाफरी, सैयद जिब्रान, शाहीन खान, शहरियार ज़ैदी और कई सपोर्टिंग एक्टर्स देखने को मिलेंगे। इसे सीमा गज़ल और अबू राशिद ने लिखा है। फ़र्रुख फैज़ इसके डायरेक्टर है, जो कि मतलब उनकी डेथ हो गई थी, सेट पर थे, शूटिंग कर रहे थे, लेकिन अब डायरेक्टर चेंज हो चुके हैं। ड्रामा बीजे प्रोडक्शन के बैनर तले बन रहा है, इसकी शूटिंग जारी है। इसको लेकर कोई भी अपडेट आती है तो मैं आपको बता दूंगा। इसके बाद नंबर 28 पे आता है hum tv का एक ग्रैंड प्रोजेक्ट जिसका नाम है मीम से मोहब्बत। इसमें हमें आदर ज़मीर और दनानीर मुबीन देखने को मिलेंगे। इसे कभी मैं कभी तुम की राइटर फ़रहत इश्तियाक ने लिखा है। अली हसन इसके डायरेक्टर है। एमडी प्रोडक्शन के बैनर तले ये ड्रामा बन है और इसकी शूटिंग जारी है। मजीद इसकी सपोर्टिंग कास्ट को लेकर कोई अपडेट आती है स्टोरी को तो मैं आपको बता दूंगा। इसके बाद नंबर 27 पे आता है बेबी बाजी की बहुएं, मतलब बेबी बाजी का सीज़न टू। इसकी सेम कास्ट है, कुछ नए एक्टर्स भी हैं जैसे बुशरा अंसारी है मुझे लगता है, और इसके अलावा कुछ और एक्टर्स हैं, बाकी सेम कास्ट है। इसे साकिब अली राना ने लिखा है, तहसीन खान इसके डायरेक्टर है। आई ड्रीम का ड्रामा है, तर्क वफा को बहुत जल्द रिप्लेस करने वाला है। इसका टीज़र कुछ ही दिन में ड्रॉप हो जाएगा। इसके बाद नंबर 26 पे आता है जियो टीवी का एट पी एम का मुझे लगता है ये ड्रामा होगा, या फिर कुछ चांसेस है नाइन पी एम का भी हो सकता है। तो इसका नाम है पहली बारिश। इसमें हमें शहरोज़ सब्ज़वारी, सबूर अली, एजाज़ असलम, सामिया मुमताज़, मुनज़्ज़ा आरिफ, फरहान अली आगा, शमीम हिलाली और फ़ायज़ा हसन देखने को मिलेंगे। इसे जहांज़ेब कमर ने लिखा है, शहजाद शेख इसकी डायरेक्टर है और ये सेवन स्काई एंटरटेनमेंट के प्रोडक्शन तले बने। इसकी शूटिंग कंप्लीट हो चुकी है और ये बहुत जल्द रिलीज़ होने वाला है। इसके बाद नंबर 25 पे आता है ग्रीन एंटरटेनमेंट का ड्रामा कुर्रतुलैन। इसमें हमें अनमोल बलोच, अली रज़ा जो कि नूरजहाँ में अभी देखने को मिल रहे हैं वो, सबात अली बुखारी, मिज़ना वकास और कई सपोर्टिंग एक्टर्स देखने को मिलेंगे। इसे हुमा हिना नफीस ने लिखा है, फ़हीम बरने इसके डायरेक्टर हैं और ड्रामा बीजे प्रोडक्शन के बैनर तले बन रहा है। इसकी शूटिंग जारी है और इसको लेकर कोई भी अपडेट आती है तो मैं आपको बता दूंगा। इसके बाद नंबर 24 पे आता है सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी का सीज़न टू। इस ड्रामे की जो मतलब पहला सीज़न है वो तो अभी चल रहा है, दूसरे सीज़न की शूटिंग स्टार्ट होने वाली है और इसमें हमें दुरेफिशा, अदनान सिद्दीकी, अहमद अली अकबर और शहीरा जलील अलबासित देखने को मिलेंगी और कई सारे टर्किश एक्टर्स देखने को मिलेंगे। तो ये एक्टर्स पाकिस्तानी इसमें होने वाले हैं और इसका सीज़न टू अगले साल स्टार्ट होता नजर आएगा। नंबर 23 पे आते हैं ए ary digital का ड्रामा मेरे हमसफ़र का सीज़न टू कह लो या डिफरेंट टाइटल होगा, लेकिन इसमें हमें farhan saeed और हानिया आमिर ही देखने को मिलेंगे। सायरा रज़ा इसकी राइटर होंगी जो सीज़न वन की थी, कासिम अली मुरीद डायरेक्टर होंगे। सिक्स सिग्मा प्लस का ये ड्रामा है और इसकी शूटिंग जो है वो कासिम अली मुरीद इश्क है जो ड्रामा आ रहा है उसकी शूटिंग को, या ये इश्क सॉरी उसकी शूटिंग को कंप्लीट करने के बाद वो भी ए ary digital का है, इसकी शूटिंग को स्टार्ट करेंगे। तो उम्मीद करते हैं ये ड्रामा हमें अगले साल देखने को मिल जाएगा। इसके बाद नंबर 22 पे आता है जियो टीवी का एक अनटाइटल्ड ड्रामा जिसमें हमें महविश हयात और एहसन खान देखने को मिलेंगे। राइटर के बारे में कंफर्म नहीं है। सिराजुल हक इसके डायरेक्टर जो कि tere bin season 1 के थे। सेवन सेवन स्काई एंटरटेनमेंट के प्रोडक्शन तले ये ड्रामा बनना है और इसकी शूटिंग भी बहुत जल्द कराची में स्टार्ट होने वाली है। इसके बाद नंबर 21 पे आता है ग्रीन एंटरटेनमेंट का ड्रामा कुर्बानी, जिसमें हमें फैसल कुरैशी, हिना अफरीदी, आरेज़ अहमद, कैसर निज़ामी, जावेद शेख और सलमा ज़फ़र देखने को मिलेंगे। अमीन इकबाल इसके डायरेक्टर हैं। बीजे प्रोडक्शन का ये ड्रामा है, राइटर के बारे में अपडेट नहीं है। इस ड्रामे की शूटिंग जारी है और इस ड्रामे में फैसल कुरैशी काफ़ी यंग हमें देखने को मिलेंगे। मजीद इसको लेकर कोई अपडेट आती है तो मैं आपको बता दूंगा। इसके बाद नंबर 20 पे आता है ड्रामा सीरियल कारज़ार दुआ। ये जियो टीवी की एक मिनी सीरीज़ है जिसमें हमें शहजाद शेख, हिना अल्ताफ़, मुज्तबा अब्बास खान, रईद आलम, सैफ़ी हसन और कई सपोर्टिंग एक्टर्स देखने को मिलेंगे। मिसबा अली सैयद ने इसे लिखा है, अली फैज़ान इसके डायरेक्टर हैं। ये छः सात एपिसोड की मिनी सीरीज़ है। मजीद इसको लेकर इसकी रिलीज़ डेट को अपडेट आती है तो मैं आपको बता दूंगा।
इसके बाद नंबर 19 पे आता है परिज़ाद का चैप्टर टू। हमसे अहमद अली अकबर ने तो कहा है कि मुझे तो पता ही नहीं कि ड्रामा बन भी रहा है या नहीं, और जो हाशिम नदीम साहब है उन्होंने तो अनाउंसमेंट ही कर दी थी कि ड्रामे का सीज़न टू आ रहा है। तो अभी जो सीईओ हैं दुरैद कुरैशी, उन्होंने कहा है कि हाँ परिज़ाद का चैप्टर टू आ रहा है, आपको अगले साल देखने को मिलेगा। अभी मुझे लगता है फ़रार के बाद और जो उनका एक और ड्रामा आ रहा है रमशा खान के साथ शॉर्ट सीरीज़ आ रही है hum tv की, इसके बाद शायद जो अहमद अली अकबर हैं वो परिज़ाद चैप्टर टू की शूटिंग शुरू कर सकते हैं। तो इसमें हमें कन्फर्म अहमद अली अकबर, yumna zaidi और असद मलिक देखने को मिलेंगे, साथ में नादिया अफगन भी, हाशिम नदीम राइटर हैं, शहजाद कश्मीरी डायरेक्टर है और ड्रामा अगले साल में देखने को मिलेगा। इसके बाद नंबर 18 पे आते हैं ए ary digital का प्राइम स्लॉट का ड्रामा जिसका नाम है गैर। इस ड्रामे में हमें अदील हुसैन, उशना शाह, उसामा खान, एजाज़ असलम, मदीहा इफ्तिखार, अर्जुमंद रहीम और अहमद उस्मान चाइल्ड एक्टर देखने को मिलेंगे। इसे जंजबील आसिम शाह ने लिखा है, यासिर नवाज़ इसके डायरेक्टर है। सिक्स सिग्मा का ये ड्रामा है। उम्मीद करते हैं कि ड्रामा टिपिकल ना हो बल्कि हमें कुछ अच्छा देखने को मिले। ड्रामा अगले कोई एक दो मंथ में रिलीज़ होने वाला है। इसके बाद नंबर सेवनटीन पे आता है तेरे बिन का सीज़न टू। तेरे बिन के सीज़न टू में हमें युमना और वहाई देखने को मिलेंगे और साथ में हमें पता नहीं कौन देखने को मिलेगा एग्जैक्टली, अभी कुछ भी पता नहीं है। अभी ऐसा भी लग रहा है कि शायद जो सिराजुल हक है उन्होंने शॉर्ट सीरीज़ की शूटिंग स्टार्ट कर दी है, तो शायद हमें ये देखने को ना भी मिले, इसको काफ़ी डिले का शिकार कर दिया गया। तो इसे नूरा मखदूम ने लिखा है, सिराजुल हक ही डायरेक्ट करेंगे। सेवन स्काई एंटरटेनमेंट का ड्रामा है, एक फ्रेश स्टोरी हमें देखने को मिलेगी। उम्मीद करते हैं कि ड्रामे की स्टोरी जो है पिछले ड्रामे से थोड़ी कम घटिया हो। इसके बाद नंबर सिक्सटीन पे आते हैं ग्रीन एंटरटेनमेंट का ड्रामा बहरूपिया। तो इस ड्रामे में फैसल कुरैशी हैं, साथ में सिरा असगर, एनी जैदी हैं और ड्रामे का भी जो एक पोस्टर आया है और उसको देखकर लग रहा है कि ड्रामे का टॉपिक वाकई कुछ डिफरेंट हो सकता है। शकील खान डायरेक्टर है, शूटिंग जारी है, मदीहा इमाम ने भी अभी सेट को ज्वाइन कर लिया है, हमें वो भी देखने को मिलेंगी। उम्मीद करते हैं ड्रामा हमें कुछ डिफरेंट और यूनिक देखने को मिलेगा। इसके बाद नंबर फिफ्टीन पे जियो टीवी की मिनी सीरीज़ आती है जिसका नाम है याहिया। इसमें हमें मदीहा इमाम, खुशहाल खान, उसामा ताहिर, मुज्तबा अब्बास खान और कई सपोर्टिंग एक्टर जैसे आइना आसिफ वगैरह देखने को मिलेंगे। इसे सायरा रज़ा ने लिखा है, शहजाद शेख डायरेक्टर है, सेवन स्काई एंटरटेनमेंट के प्रोडक्शन तले मिनी सीरीज़ बनी है। Cricket, friendship, love, drama, romance काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा और उम्मीद करते हैं ये वेब सीरीज़ हमें ओ सॉरी उम्मीद करते हैं कि ये मिनी सीरीज़ हमें इसी साल देखने को मिल जाएगी। इसके बाद नंबर फोर्टीन पे आते हैं hum tv का ड्रामा हिजर, जिसकी शूटिंग कंप्लीट हो चुकी है और ड्रामा अब भी बहुत ही जल्द किसी ड्रामे को रिप्लेस करने वाले हैं। तो इसमें हमें इमरान अब्बास, हिना अल्ताफ़, मे बी मदीहा इमाम और एनी जैदी देखने को मिलेंगे। इसे जंजबील मैम ने लिखा है, अहमद कामरान इसके डायरेक्टर है, मूमल एंटरटेनमेंट के प्रोडक्शन तरीके ड्रामा बने और उम्मीद करते हैं कि ड्रामा हमें बहुत जल्द देखने को मिल जाएगा। नंबर थर्टीन पे आता है ड्रामा ये इश्क या फिर ये इश्क नहीं आसा। इसमें हमें ये ए ary digital का ड्रामा है। इसमें हमें शहरियार मुनव्वर, उशना शाह, शुजा असद, महानूर हैदर, सबा फैसल, इरसा गज़ा कई सपोर्टिंग एक्टर्स देखने को मिलेंगे। इसे सादिया अख्तर ने लिखा है, कासिम अली मुरीद डायरेक्टर है, सिक्स सिग्मा का ड्रामा है, शूटिंग जारी है। उम्मीद करते हैं कि शहरियार का ये ड्रामा रद की तरह बहुत कमाल का होगा और इसकी टीआरपी भी उसी की तरह काफ़ी फाड़ू आएगी। इसकी शूटिंग जारी, उम्मीद करते हैं कि ये जल्द देखने को मिल जाएगा। इसके बाद नंबर ट्वेल्व पे आता है जियो टीवी का ड्रामा सीरियल mehshar। इसकी शूटिंग जारी है और इसमें हमें इमरान अब्बास, neelam muneer, मिर्ज़ा जैन बेग, रहमा ज़मान और ज़ेब खान देखने को मिलेंगे। आमरा शाहिद ने इसे लिखा है, असद जबल डायरेक्टर थे लेकिन अब सैयद रामेश रिजवी हैं और सेवन स्काई एंटरटेनमेंट के प्रोडक्शन तले बना है। इसकी शूटिंग जारी है। उम्मीद करते कोई अपडेट तो नहीं आई, बस शूटिंग जारी है। उम्मीद करते हैं कि हमें अगले दो मंथ में देखने को मिल जाएगा। इसके बाद नंबर इलेवन पे आता है ग्रीन एंटरटेनमेंट का एक यूनिक प्रोजेक्ट जिसका नाम है इश्क न पूछे ज़ात। इसमें हमें मोहसिन अब्बास, हिबा अजीज़, शगुफ्ता एजाज़, नूरुल हसन, सामिया भट्ट, अली सिकंदर और बाबर अली देखने को मिलेंगे। इसे अरशद हुसैन ने लिखा है, आमिर यूसुफ इसके डायरेक्टर हैं और ये ड्रामा हमें बहुत जल्द देखने को मिल जाएगा। इसकी शूटिंग कंप्लीट हो चुकी है। इसमें सिख और मुसलमानों की कहानी दिखाई जाएगी। नंबर टेन पे जियो टीवी की एक मिनी सीरीज़ आती है जिसका नाम है हैश टैग। इसमें हमें अली अंसारी, उसामा खान, सबीना फ़ारूक, रईद आलम और महा हसन देखने को मिलेंगे। शाह यासिर ने इसे लिखा है और महरीन जब्बार इसकी डायरेक्टर है। सेवन स्काई एंटरटेनमेंट के प्रोडक्शन तले ये मिनी सीरीज़ बनी है। इसकी शूटिंग कंप्लीट हो चुकी है। इसमें हमें डार्क कॉमेडी भी देखने को मिलेगी, ब्लैक कॉमेडी, और उम्मीद करते हैं हमें जल्द देखने को मिलेगी। इसके बाद नंबर नाइन पे hum tv का एक अनटाइटल्ड ड्रामा आता है जिसका नाम है, नहीं नाम तो पता ही नहीं है ना, तो इसमें हमें अहमद अली अकबर, रमशा खान और हमाद शुएब देखने को मिलेंगे। राइटर का भी नहीं पता, डायरेक्टर महरीन जब्बार है और एमडी प्रोडक्शन के बैनर तले ड्रामा बने। दरअसल ये एक शॉर्ट सीरीज़ है जो कि मन जोगी के बाद आएगी और इसके बाद फिर वो sajal aly वाली टिकटॉकर वाली सीरीज़ आएगी। तो इसकी नौ दस एपिसोड होंगी। इसमें हमें क्राइम वाला जॉनरा दिखाया जाएगा। उम्मीद करते हैं हमें जल्द देखने को मिल जाएगी। इसके बाद नंबर एट पे आता है ड्रामा सीरियल main manto nahi hoon। इसकी शूटिंग ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाली है और ये ड्रामा काफ़ी ग्रैंड बजट का है। इसमें हमें humayun saeed, sajal aly, सबा फैसल और कई सपोर्टिंग एक्टर्स देखने को मिलेंगे। खलील साहब ने इसे लिखा है, नदीम बेग डायरेक्टर है, सिक्स सिग्मा का ड्रामा है। उम्मीद करते हैं कि ये ड्रामा मेरे पास तुम हो के रिकॉर्ड के करीब पहुँच जाएगा, ऐसा मुझे लग रहा है। इसके बाद नंबर सेवन पे आता है sun mere dil। अब भी यार ऐसा लगता है कि इसकी शूटिंग कंप्लीट हो गई है और अब भी ही कल एक बीटीएस आया है जिसमें wahaj ali ने घर दिखाया, वहाँ पर काफ़ी सारी स्क्रिप्ट पड़ी हैं sun mere dil की। तो अब जाके लगता है कि शूटिंग ख़त्म ही नहीं हुई। अल्लाह जाने भाई ये ड्रामा कब देखने को मिलेगा, मैं तो इसके बारे में अब क्या ही बात करूँ। ऐसा मनहूस ड्रामा है, जब भी कहने लगते हैं अभी आने वाला है तब इसका कोई ऐसा बीटीएस आ जाता है जिससे लगता है अभी शूटिंग हो रही है। तो ड्रामे में हमें वहाज, माया, अमर, हीरा, उसामा, अब तो ये ज़बानी याद हो गए होंगे सबको। खलील साहब का ड्रामा है और हसीब हसन डायरेक्टर है, सेवन स्काई एंटरटेनमेंट के प्रोडक्शन तले बने है। टीज़र जब आगे रिव्यू कर देंगे, अब भाई मैं तो इसके बारे में बात नहीं कर रहा। नंबर सिक्स पे आता है ग्रीन का ड्रामा फ़रार, जिसकी फाइनली स्टार कास्ट जो है वो कंफर्म हो चुकी है। इसमें हमें हमज़ा अली अब्बासी, अहमद अली अकबर, समी खान, दानियाल ज़फ़र, सुहाई अली अबरो, मामिया शाह जाफ़र, मीरब अली और महानूर हैदर देखने को मिलेंगे। मुस्तफ़ा फरीदी बहुत अच्छे राइटर हैं और सैयद वजाहत हुसैन बहुत अच्छे डायरेक्टर हैं।
जोड़ी बड़ी कमाल है और जो कास्ट है वो अब थोड़ी फीकी पड़ गई। पहले सजल, सबीना इनका नाम आ रहा था, अब देखते हैं कि इसका क्या बनता है। खुशहाल का भी नाम था पहले। नेक्स्ट लेवल एंटरटेनमेंट का ड्रामा है, बजट काफ़ी हाई है, उम्मीद करते हैं ये ड्रामा हमारी उम्मीदों पर पूरा उतरेगा। इसके बाद नंबर फाइव पे आता है जियो टीवी का एक शॉर्ट ड्रामा, एक शॉर्ट सीरीज़ जिसका नाम है दूसरा चेहरा। इसमें हमें सबूर अली, सनम सईद, आरेज़ अहमद, अदील हुसैन और तारा महमूद देखने को मिलेंगे। रीदा बुलाल ने इसे लिखा है, शहजाद शेख डायरेक्टर है, सेवन स्काई एंटरटेनमेंट के प्रोडक्शन तले ये सीरीज़ बनी है। अब सुनने में आ रहा है कि कास्ट चेंज हुई है, लेकिन जहाँ तक मेरी नॉलेज है इसकी शूटिंग कंप्लीट हो चुकी है और ये डब्बे में बंद पड़ी है, बहुत जल्द हमें ये देखने को मिल जाएगी। इसके बाद नंबर फोर पे आता है hum tv का ड्रामा सीरियल खून बहा। इसकी भी शूटिंग जारी है। इसमें हमें yumna zaidi, उसामा खान, सकीना समो, दीपक परवानी, सलमा ज़फ़र और ताज़ीन हुसैन, साथ में नमीर खान भी देखने को मिलेंगे जो शायद मैं ड्रामे में थे। इसको राबिया रज़ाक ने लिखा है, साकिब खान इसके डायरेक्टर है, एम डी प्रोडक्शन के बैनर तले ये ड्रामा बने, इसकी शूटिंग जारी है। फ़िलहाल कोई अपडेट नहीं आई, ना बी टी एस आया, कोई भी अपडेट आती है तो मैं आपको दे दूंगा। नंबर थ्री पे आता है shair. अ, इसकी बात करें, danish taimoor का ड्रामा है और मुझे कहा जाता है यार danish taimoor के हेटर हो तुम, उससे पसंद नहीं करते। यार एक बी टी एस आया जिसमें वो मतलब हॉस्पिटल में है, साथ में सारा खान खड़ी है और उससे कह रही है तुम shair हो। वो बी टी एस देखकर मुझे तो लग रहा है मैं अभी जाकर ये ड्रामा सेट पे ही देख लूँ सारा, तो मुझे danish taimoor गंदा नहीं लगता। जब वो गंदे ड्रामे करता है यार वो एक्टर किस चीज़ का, मुझे ये बताओ, अगर वो एक ही तरह के रोल कर सकता है तो अगर ऑडियंस उसे एक ही तरह के रोल में देखना चाहती है तो फिर वो अपने आप को कहे ना मैं टाइप कास्ट हो चुका हूँ, मुझे इसके अलावा एक्टिंग नहीं आती। अब वो डिफरेंट कर रहा है तो मैं shair के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ, मैं इसका बहुत वेट कर रहा हूँ। तो ड्रामे में दानिश, सारा और काफ़ी सारे सपोर्टिंग एक्टर्स हैं जैसे रज़ा तालिश, अली ताहिर, आमना मलिक, फैज़ान शेख। और ड्रामे को ज़ंजबील आसिम शाह ने लिखा है, एहसन तालिश डायरेक्टर है, I D M entertainment के प्रोडक्शन तले ये ड्रामा बन रहा है। इसकी शूटिंग जारी है, दो स्पेल कंप्लीट हो चुके हैं, लास्ट स्पेल चल रहा है। उम्मीद करते हैं ये ड्रामा हमें तकरीबन नवंबर तक देखने को मिल जाएगा। इसके बाद नंबर टू पे आता है humraaz. इसका मैं वेट कर रहा हूँ क्योंकि पता है कास्ट अच्छी है, स्टोरी अच्छी है, ड्रामा टिपिकल नहीं होगा मुझे उम्मीद है, क्योंकि जो डायरेक्टर है वो फारूक रिंद है। मिसबा नौशीन से उम्मीद है कि स्टोरी थोड़ी टिपिकल हो सकती है, लेकिन मुझे लग रहा है कि ड्रामे की स्टोरी जो है वो तगड़ी होने वाली है, क्योंकि इसमें ayeza khan जेल में है, कोर्ट के सीन है, ayeza khan वकील है और रिवेंज है, इसमें रोमांस भी है और क्राइम थ्रिल भी है, तो ड्रामा मज़े का होगा। इसमें हमें फ़िरोज़, आयज़ा, ज़ाहिद अहमद, हारून, शाहिद, आमना इलियास, आयज़ा अवान, नूरुल हसन, लाइबा खान, किंजा मलिक, एनी ज़ैदी, हीरा सोमरो, अली गुल मल्ला, निदा मुमताज़, बहरोज़ सब्ज़वारी और कई सपोर्टिंग एक्टर्स देखने को मिलेंगे। इसे मिसबा नौशीन ने लिखा है, फारूक रिंद डायरेक्टर है, सेवन स्काई एंटरटेनमेंट के प्रोडक्शन तले ये ड्रामा बने है। इसकी शूटिंग जारी है और अभी शूटिंग जो है वो मिड में पहुंची है, अभी फिफ्टी परसेंट शूटिंग रहती है। उम्मीद करते हैं कि ये ड्रामा हमें तकरीबन कोई नवंबर तक तो देखने को मिल जाएगा। इसके बाद नंबर वन पे मैंने ये ड्रामा इसलिए रखा है, humraaz, shair, इन सबसे ऊपर, main manto nahi hoon, इन सबसे ऊपर, क्योंकि टीज़र पहले ने जिसने भी देखा है उसने तारीफ़ ही किया है, तो फिर क्यों ना इसको ऊपर रखे। तो ये है duniyapur, जो कि ग्रीन एंटरटेनमेंट का ड्रामा है। इसमें हमें रमशा खान, समी खान, खुशहाल खान, नौमान इजाज़, शमाइल खान और कई सारे सपोर्टिंग एक्टर्स देखने को मिलेंगे, जैसे नैयर इजाज़ साहब वगैरह। इसे रादैन शाह ने लिखा है, शाही शफात ने डायरेक्ट किया है, मल्टीवर्स एंटरटेनमेंट के प्रोडक्शन तले बना है। मैं ज़्यादा तारीफ़ नहीं करूँगा, पहला टीज़र जाके देख लें, आपको खुद ही पता चल जाएगा कि मैं इस ड्रामे का इतना ज़्यादा इंतज़ार क्यों कर रहा हूँ। तो ये ड्रामा बहुत जल्द जेंटलमैन को उनतीस सितंबर से स्टार्ट होता, मतलब उसकी जगह रिप्लेस करके स्टार्ट होता नजर आएगा। बाकी आपको duniyapur का पहला टीज़र कैसा लगा, आप इस ड्रामे के लिए कितने एक्साइटेड हैं, मुझे ज़रूर बताइएगा। तो यार ये है पचास ड्रामे जो कि हमें तकरीबन अगले कोई एक डेढ़ साल में देखने को मिल जाएंगे। कई इससे पहले भी आ जाएंगे, कई थोड़ा लेट। आप ज़रूर बताइएगा आप इन ड्रामों के लिए कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं या आप किन टॉप टेन ड्रामों का वेट कर रहे हैं। बगैर वीडियो को मतलब बैक किए या फॉरवर्ड किए कुछ देखे, अपने टॉप टेन फेवरेट ड्रामों का नाम जो है वो लिस्ट में ज़रूर रखें। जिसकी मुझे लिस्ट सबसे अच्छी लगी उसी पे अगली वीडियो में बनाऊंगा और बताऊंगा ये ड्रामे मच अवेटेड है। तो आपका इस वीडियो को लेकर जो भी फीडबैक हो मुझे ज़रूर बताइएगा, चाहे एक नुक्ता भी कमेंट सेक्शन में लिखते हैं, चाहे वीडियो बुरी लगी है तो डिसलाइक भी करते हैं, जो भी फीडबैक हो मुझे ज़रूर दीजिएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।